हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल ज्योग्राफर संदीप। दोस्तों, पिछले लेक्चर में हमने रामसर CITES के बारे में जाना था और आज हम एक न्यू कन्वेंशन, Environmental Convention पे बात करेंगे जो कि एक Endangered Species के बारे में है, यानी जो विलुप्त प्राय जो प्राणी हैं उनके बारे में है। ठीक है दोस्तों, इस कन्वेंशन का नाम है, शॉर्ट फॉर्म है CITES, CITES short form CITES है और इसको CITES इसको जानते हैं जैसा कि कन्वेंशन ऑन, जैसा कि जानते हैं कन्वेंशन ऑन इंटरनेशनल जो है ट्रेड इन Endangered Species. दोस्तों, Endangered Species वो फ्लोरा हो या चाहे फोना, मतलब कोई प्लांट्स हो या कोई जो एनिमल हो, वाइल्ड एनिमल्स, उन सबको देख रेख और उसकी सुरक्षा की जिम्मेदारी को देख, उन सबको देखते हुए एक सुरक्षा की जिम्मेदारी को वर्ल्ड लेवल पर देखते हुए जो है एक ऑर्गेनाइजेशन बनाया गया जिसे CITES नाम दिया गया, जिसे CITES CITES the convention on convention on international trade in endangered species of wild fauna and flora. Flora is a plant in a particular region and time, और fauna is a wild animal, wild animal at a any particular any particular region and time. इसका शॉर्ट फॉर्म में जानते हैं CITES. ये एक ग्लोबल एग्रीमेंट है दोस्तों, और इसका कॉन्सेप्चुलाइज कब किया गया था, इसका जो फ्रेमवर्क या ड्राफ्ट जो तैयार किया गया था उन्नीस सौ तिरसठ में तैयार किया गया था। किसकी मीटिंग ऑफ I U C N की जब मीटिंग हुई थी, I U C N is a global जो है नेचर कंजर्वेशन ऑर्गेनाइजेशन, जिसको जानते हैं International Union for Conservation of Nature, conservation of Nature. ये ड्राफ्ट उन्नीस सौ तिरसठ में तैयार किया गया था, लेकिन ये फोर्स में आए थी उन्नीस सौ पैंसठ पचहत्तर में। उन्नीस सौ तिरसठ में जो है इसका ड्राफ्ट और फोर्स में आई उन्नीस सौ पचहत्तर में, और इसमें कंसिस्ट करती हैं, इसमें कितनी एक सौ तिरासी जो है मेंबर्स पार्टीज हैं जो कि इंक्लूड करती हैं कंट्री और रीजनल इकोनॉमिक ऑर्गेनाइजेशंस को अभी तक। ठीक है दोस्तों, और इसका secretariat जो है, इसका secretariat बोलें या इसका सचिवालय या हेड ऑफिस बोलें, जो कि Geneva Switzerland में है। और इसको एडमिनिस्ट्रेटेड कौन करता है? U N E P. U N E P is a world wide organisation of United Nations Environment Programme. इसके कुछ मेन एम होते हैं। इसका एम होता है टू इंश्योर करना, इसके एम होते हैं कि इसको इंश्योर करना इंटरनेशनल इंश्योर करना international trade international trade in specimen of the wild animal और प्लांट जो है प्लांटों को किया जाता है, plants does not threaten their survival, जो कि विलुप्त प्राय प्राय नहीं है या वो सर्वाइवल है, इस सबको सिक्योर किया जाता है, इसमें इनसिक्योर किया जाता है। और ये CITES जो है, CITES की एक सुप्रीम डिसीजन मेकिंग बॉडी होती है जिसको कह जानते हैं कोप के नाम से, जिसको जानते हैं एज अ कोप। जो कोप है is a convention of parties, जो कि कन्वेंशन ऑफ पार्टीज है। और इसके लास्ट दोस्तों इसका जो है कोप सेवनटीन जो जो कि ऑर्गेनाइज किया गया था जोहान्सबर्ग साउथ अफ्रीका में दो हज़ार सोलह में सत्रहवीं। और इंडिया जो इंडिया ने कोप थर्ड कोप को होस्ट किया था उन्नीस सौ उन्नीस सौ इक्यासी में। अभी लेटेस्ट उसमें पाँच और सात मई दो हज़ार इक्कीस में जो है सेवेंटी थर्ड मीटिंग हुई है, जो कि स्टैंडिंग कमेटी की मीटिंग थी। और ये CITES is a legal जो है लीगल बाइंडिंग ऑफ पार्टीज है। लीगल बाइंडिंग मतलब पार्टीज है। लीगल बाइंडिंग का मतलब होता है दोस्तों जो भी एक्शन बिहेवियर एक्शन बिहेवियर और उसके लॉ को एज अ इंटरनेशनल लेवल के अकॉर्डिंग इसको आपको मानना पड़ेगा। इसके जो भी जो भी पार्टीज का डिसीजन होगा वो सभी जो है मेंबर पार्टीज को मानना पड़ेगा। Not take a place of national law, and ये कोई नेशनल लॉ नहीं, और rather it provide a framework to respected each party. एक पार्टी सभी पार्टियों को ये फ्रेमवर्क तैयार कर जो है फ्रेमवर्क प्रोवाइड करता है, जो कि अडॉप्ट करना इस ओन डोमेस्टिक जो है लेजिस्लेशंस के आधार पर अपने जो है डोमेस्टिक मतलब रीजनल आधार पर उसको अपनाना और इंश्योर करना कि CITES की जो है ये पूरे सब ने CITES को जो है इम्प्लीमेंट किया जाए एट ए नेशनल लेवल पर। दोस्तों वहाँ पर फ्लोरा फ्लोरा देखा तो फ्लोरा यहाँ पर देख पा रहे हैं, flora flora is a plant life occurring in a particular regions or at times। और fauna is दोस्तों fauna जो अभी बात की थी fauna की, fauna is a animal life, fauna is animal life of any particular region or time।
ये एनिमल्स एंड ये प्लांट्स। इसका Geneva जो कि उसका अभी बात की थी हमने हेड ऑफिस की या secretariat की, तो ये ये यहाँ पर इसका secretariat है दोस्तों, ठीक है, Geneva। इसके फंक्शंस की बात करें तो इसके फंक्शंस की बात करें तो इसमें ये subjecting international trade specimen of the selected species का है, ठीक है। ये नज़र रखती है या या वॉच करती है import, export and re export और इंट्रोडक्शन करती है फ्रॉम the C species का, जो जिसे अथराइज करती है कन्वेंशन इसे अथराइज करती है थ्रू the किसके लाइसेंसिंग सिस्टम के द्वारा। और इसका CITES के क्लासिफिकेशन की बात करें, क्लासिफिकेशन बोलें या अपेंडिक्स बोलें, उसको एक एक ही मतलब होता है। Classification of plants and animals is a three category में डिवाइड किया गया है, जो कि under listed under the three CITES appendix हैं। और ये दोस्तों जो कि ये अपेंडिक्स हैं वन, टू एंड थ्री। अब इसको अपेंडिक्स के आधार पर ही किसी भी स्पीसीज या प्लांट को डिसाइड करते हैं कि उसको किस प्रकार की प्रोटेक्शन देनी है या किस कैटेगरी में रखना है उसके जो है। तो स्पेसी में जो है species that endangered of extinctions, जो कि विलुप्त प्राय, जो विलुप्त प्राय हैं, जो विलुप्त प्राय हैं उनको रखा जाता है अपेंडिक्स वन के अंतर्गत। इनका कॉमर्शियल ट्रेड जो है प्रोहिबिटेड होता है, बिल्कुल सख्त मनाही होती है। और इसको परमिट किया जाता है, परमिट किया जाता है किसके द्वारा, इंपोर्ट एक्सपोर्ट परमिट होता है, इसको बनाया जाता है। और इसमें कुछ छूट भी दी जाती है, जो ट्रेड परमिट किया जाता है for the research only if, यदि वो भी इसमें कंडीशन कंडीशन अप्लाई है दोस्तों कि ओरिजिन कंट्री, जिस भी स्पीसीज का जिस कंट्री में ओरिजिन हुआ है वो इंश्योर करे कि ट्रेड और not harm, की ट्रेड उसका हार्मफुल नहीं है अब अब पर्टिकुलर स्पीसीज के लिए, तब वो उसको जो है परमिट प्रोवाइड कर, CITES परमिट प्रोवाइड करती है। इसके अंदर कुछ एग्जांपल्स हैं, तो जैसे कि जो एशियाटिक लायंस हैं और Asiatic lions and tigers, tigers की आप लोग जानते हैं जैसे टा, टाइगर और एशिया और लायंस की जो है स्किन का ट्रेड काफ़ी ज़्यादा होता है। एंड इसमें इंडेंजर्ड स्पीसीज में आते हैं टर्टल, अपेंडिक्स वन के अंतर्गत sea turtles and gorilla and lady जो है स्लीपर ऑर्चिड्स, ये मोस्ट स्पीसीज इंडेंजर्ड स्पीसीज हैं जो अपेंडिक्स वन के अंतर्गत जो नौ सौ इकतीस स्पीसीज लिस्ट किए गए हैं, नौ सौ इकतीस स्पीसीज को लिस्ट में किया गया है। अपेंडिक्स टू की बात करें, इसमें जो है कुछ जो भी कुछ कम, इससे कम, जो कि ओनली इससे कम आते हैं, जिन जो are not facing, इसमें देखा जाता है कि are not facing imminent of extinctions, जो कि निकटस्थ बोलूं या निकट प्राय जो हैं विलुप्त होने की कगार पर हैं, उन उनको शामिल किया जाता है और इसकी इसका मॉनिटरिंग की जाती है कि any trade does not become a threaten, की कोई भी इसका जो ट्रेड किया जा रहा है वो कहीं इसको खतरनाक ना बन जाए या उसको विलुप्त ना कर दे। इसको CITES जो है वॉच करती रहती है और ट्रेड परमिट किया जाता है legally and only if the origin, वही same same condition, if the origin country ensure करे कि इंश्योर करे that it is a harvesting और trade or not harm of the species, कि किसी भी प्रकार का इसका ट्रेड जो स्पीसीज के जो है हार्म नहीं पहुंचा रहा है। तो इसमें कुछ दोस्तों आते हैं जैसे कि अमेरिकन एलिगेटर्स होते हैं, जो इसका एलिगेटर्स का स्किन ट्रेड की जाती है, और पैडल्स फिश होती है, महोगनी ट्री होता है एंड कोरल रीफ होते हैं। इसमें चौंतीस हजार चार सौ उन्नीस स्पीसीज को लिस्ट में शामिल किया गया है अपेंडिक्स टू के अंतर्गत। अपेंडिक्स थ्री की बात करें दोस्तों तो अपेंडिक्स थ्री में are not protected in the least one country, at least one country are in the at least sorry species that are protected in at least one country. इसके अंतर्गत उन लोग उनको शामिल किया जाता है जो एक केवल एक कंट्री के अंतर्गत only if only one और वन और मोर कंट्री के अंतर्गत वो प्रोटेक्टेड हैं। तो ये अब इसको CITES की श्रेणी में कैसे लाया जाता है, the species very करते हैं, रेगुलेशन वेरी करते हैं, typically in the country request करता है लिस्टिंग can issue export जो है परमिट और export other countries requires a certificate certificate of the origin. इसको जो है कॉप पार्टी के कोप ऑर्गेनाइजेशन या मीटिंग के द्वारा इसको इसके अपेंडिक्स थ्री में रखा जाता है। इसके अंतर्गत आते हैं हानी बैगर्स, जो मेडिसिनल प्लांट होता है, मेडिसिनल पर्पज के लिए, सॉरी जो प्लांट्स नहीं is a animal होता है, वाइल्ड एनिमल होता है, वाइल्ड एनिमल होता है जो कि उसको रखा जाता है। और वल्स वॉलरसेस एंड मैप टर्टल्स और सर्टेन बीटल्स होते हैं। इसके अंतर्गत थर्ड अपेंडिक्स के अंतर्गत एक सौ छियालीस स्पीसीज को लिस्ट किया गया है। अब यहाँ पर हम आगे देखेंगे इसका स्पीसीज में भी स्पीसीज जो होते हैं स्पीसीज में भी स्पीसीज जो होते हैं add to are removed from the appendix one और अपेंडिक्स अपेंडिक्स वन और टू एंड ऐड करना और उसको रिमूव करना अपेंडिक्स वन और टू के अंतर्गत इसका इसमें किसका केवल इसका ऑथराइज किया जाता है सिर्फ कोप के द्वारा, कोप ही परमिट करता है तो अपेंडिक्स वन और टू से किसी भी उसको स्पीसीज को ऐड करना और किसी भी रिमूव करना। और अगर अपेंडिक्स थ्री की बात करें तो कोई भी any time any any party जो है एक तरफा किसी भी स्पीसीज को ऐड और रिमूव कर सकती है, क्योंकि ये ओनली कंट्री वाइज होता है, ये कंट्री वाइज होता है, कंट्री वाइज कंट्री वाइज होता है, ठीक है। तो अब दोस्तों इसके कंट्रीब्यूशन की बात करें तो CITES का कंट्रीब्यूशन क्या क्या है रहा है अभी तक कुछ नजर करते हैं तो ये एक इंटरनेशनल ट्रेड होता है, इनक्लोज होता है, जो कि इसमें तो पैंतीस सौ पैंतीस सॉरी पैंतीस होता है पैंतीस हजार पैंतीस हजार thirty five thousand thirty five thousand जो है स्पीसीज प्लांट एंड एनिमल्स हैं, जिसमें इंटरनेशनल कॉमर्शियल ट्रेड होता है, प्रोहिबिटेड है तीन परसेंट स्पीसीज का, पैंतीस हजार में से तीन परसेंट प्रोहिबिटेड हैं जो कि इंटरनेशनल कॉमर्शियल ट्रेड के लिए, और रिमेनिंग जो है नाइन्टी सेवन परसेंट जो है रेगुलेट किए जाते हैं, इंश्योर किए जाते हैं, trade is legal, sustainable and traceable है। एंड दोस्तों दूसरा बात, CITES CITES has been cutting edge of the debate on the sustainable use use of biodiversity for the past, कब से डिबेट हो रही है, बयालीस year and it record over the बारह million international trade international trade trade in transactions in its database. That period trade base और only occasions of the जो है बेनिफिटेड होता है लोकल कम्युनिटी के लिए, बेनिफिटेड होता है किसके, लोकल कम्युनिटी के लिए, लोकल कम्युनिटी के लिए। It was the worth between between U U S dollar पाँच मिलियन जो है billion U S dollar and बीस मिलियन जो है पर ईयर होता है, million per year. Legal activity that derives many species towards the extinctions and deprives local peoples of development choice and government and government and government of potential revenue generate होता है। और इसमें कुछ बॉडी बनाई गई हैं हैं जो कि इसके इस पे नज़र रखती हैं, इसको वॉच करती हैं twenty four hour into seven. And international convey जो है consortium on the combating wild crime I C C W C and consortium of the CITES secretariat, जो इंटरपोल की बात करते हैं, यानी international international criminal police organisation इस पे वॉच करती है, और यू एन जो है office of the drugs and crimes इस पे वॉच करता है, एंड वर्ल्ड बैंक इस पे वॉच करती है, एंड And the World Customs Organization has been establish करता है, किसको एस्टेब्लिश करता है, एस्टेब्लिश करता है कि टैकल करता है लीगल लीगल जो है वाइल्ड ट्रेड को। इस तरह why the entire enforcement chain to assist the national to national enforcement national enforcement authorities and regional bodies combating illicit trade in the wildlife। इसमें जो है कि नेशनल बॉडी और रीजनल बॉडी दोनों नज़र रखती हैं, दोनों इसको वॉच करती हैं। अब हम आगे दोस्तों कुछ जो है सम जो है इंडेंजर्ड जो है स्पीसीज देखेंगे। जैसे कि अभी हमने आपको बताया था जो है लेडी स्लीपर ऑर्चिड्स जो होती है, ऑर्चिड्स एंड जो है पैडल फिश है, ये कुछ बैटल्स होते हैं जैसे ग्राउंड बैटल्स, इन सबको जैसे हम लोग अभी एंड महोगनी। और ये दोस्तों इसकी बात करें, अगर हम बात करें तो walrus and map turtles and ये is a mammals है जो कि snake and red and birds को खाता है। It is the honey badgers, ये हनी बेगर्स जो कि अमेरिका के उसमें पाया जाता है। सो, दोस्तों thank you so much. आज का वर्ल्ड वर्ल्ड लेवल का लेक्चर था, एक इंट्रोडक्टरी पार्ट था। नेक्स्ट उसमें हम देखेंगे इंडिया में CITES के जो वर्क और कब इसका इंडिया में आया, इस सब की बात करेंगे। सो, दोस्तों thank you so much, please like share and subscribe.